नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel TK coaching centre में। जो भी विद्यार्थी इस वर्ष जो मैट्रिक में उत्तीर्ण हुए हैं, यानी कि जो भी व्यक्ति इस वर्ष यानी कि 2022 में जो मैट्रिक पास हुए हैं, यदि वे अपना 11th में एडमिशन कराना चाहते हैं तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशी की खबर निकल कर सामने आ रही है। यदि आप लोग जिस विद्यालय से मैट्रिक किए हैं, अगर आप फिर उसी विद्यालय में एडमिशन अगर लेंगे, यानी कि 11th में एडमिशन कराएंगे, तो आप लोग को एक रुपया भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा, यानी कि एडमिशन चार्ज आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, एक पेपर आया है मेरे पास जिसमें साफ-साफ लिख दिया गया है। तो चलिए क्या है विस्तार से आप लोग को पढ़कर हम बताते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहना है। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। पटना, मैट्रिक उत्तीर्ण विद्यार्थी अगर अपने ही स्कूल में 11वीं में नामांकन लेंगे तो उन्हें 11वीं में नामांकन शुल्क नहीं देना पड़ेगा। जी बिल्कुल, उनका नामांकन निःशुल्क होगा। इसी सत्र से सभी स्कूल को स्कूल में जो है ये नियम लागू कर दिया गया है। ज्ञान ज्ञात हो कि अप्रैल के दूसरे सप्ताह के बाद बिहार बोर्ड द्वारा ofss के माध्यम से 11वीं में नामांकन शुरू हो जाएगी। जी, यानी कि कहने का मतलब है कि अप्रैल के दूसरी सप्ताह यानी कि लगभग 10 अप्रैल के बाद में जो है आप लोग का 11th में नामांकन होना शुरू होगा और आप लोग को जो है नामांकन शुल्क एक रुपया भी नहीं देना पड़ेगा। अगर आप अपने ही विद्यालय में, यानी कि जिस विद्यालय से आप अभी मैट्रिक किए हैं उसी विद्यालय में अगर आप 11th में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग को एक रुपया भी नहीं लगेगा। और साथ ही जो भी अनुसूचित जनजाति और ज-, अनुसूचित जाति और जनजाति के विद्यार्थी हैं उनको भी अब जो है विकास शुल्क पहले लगता था वो अब नहीं लगेगा। इसका भी व्यवधान खत्म कर दिया गया है। आप लोग यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे। और जो भी एससी और एसटी के छात्र होंगे वो भी प्रवेश शुल्क, उनको भी एक रुपया प्रवेश शुल्क नहीं लगेगा और नहीं उनका स्थानांतरण शुल्क लगेगा। यानी कि जो भी एससी और एसटी के विद्यार्थी हैं अगर दूसरे स्कूल में एडमिशन लेना भी चाहते हैं तो उनको एक रुपया भी शुल्क नहीं जमा करना पड़ेगा।
अप्रैल के दूसरे सप्ताह में जब 11th में एडमिशन के लिए O S O F S S के माध्यम से जब एडमिशन होगा तो आप उसमें अगर अपना स्कूल का विकल्प चयन करते हैं तो आप लोग को एक रुपया भी नामांकन शुल्क नहीं लगेगा। आप लोग यहाँ पे इस पेपर के डिस्क्रिप्शन में देख पा रहे होंगे, शिक्षा भी शिक्षा विभाग के द्वारा से ये जो है अपडेट आया है। तो मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोग को समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी बच्चों तक पहुँच जाए। धन्यवाद।